नमस्कार Sathiyo, देखा जाए तो भारत की मिट्टी के कण कण में सूर्य समाया हुआ। ये भूमि वीर शहीदों की कर्मभूमि रही है। सिर्फ इस भूमि की स्वतंत्रता के लिए, इस देश की आज़ादी के लिए अनेक नौजवानों ने अपने प्राणों तक की भी चिंता नहीं की, तो फिर अपने स्वार्थ की तो कोई बात ही नहीं आती। आज हम ऐसे ही एक नौजवान क्रांतिवीर यानी Chandrashekhar Azad के बारे में बात करने वाले हैं। खासतौर पे तो आज हम उस टॉपिक के ऊपर बात करेंगे कि आखिर Chandrashekhar Azad कैसे कहलाए। बहुत सारे लोगों को लगता है कि Azad उनकी surname है, पर ऐसा नहीं है। Chandrashekhar की surname Tiwari है, पर Azad कहलाने के पीछे एक कहानी छुपी हुई है जिनके आज हम चर्चा करने वाले हैं। पर उससे पहले Chandrashekhar के बारे में थोड़ा जान लेते हैं कि वो इज़ chandrashekhar. तो आइए देखते हैं। Chandrashekhar का जन्म सन 1906 में मध्य भारत के अलीराजपुर नाम के एक रजवाड़े के भावरा नाम के एक छोटे से गांव में ब्राह्मण परिवार में हुआ था। माता जोगरानी देवी और पिता सीताराम तिवारी थे। Chandrashekhar के एक बचपन की बात है। एक बार Chandrashekhar ने चार पांच पटाखे एक साथ जला दिए। उनके कारण उसका हाथ जल गया। वो देख के वहाँ मौजूद जितने भी लोग थे डर के मारे चौंक गए, लेकिन Chandrashekhar निडरता से उस घाव को देखते रहे। ऐसी निडरता और अडगता और ऐसी सहनशीलता बचपन से ही उनमें थी। महज पंद्रह सोलह साल के आयु में संस्कृत का अध्ययन करने के लिए वो काशी चले गए थे। तो ये थी कुछ Chandrashekhar की बचपन की बात है। अब हम हमारे मेन टॉपिक यानी किस प्रकार Chandrashekhar Azad कहलाए वो देखते हैं। ये बात है सन 1921 की, जब असहयोग आंदोलन ने पूरे भारत को हचमचा के रखा था। उन दिनों स्कूल और कॉलेज के छात्रों भी उन आंदोलन में जुड़े हुए थे। उसे देख के Chandrashekhar भी उनके साथ जुड़े। काशी के राजमार्ग से विशाल रैली पसार हो रही थी। हजारों की भीड़ में लोग जयघोष करते हुए आगे बढ़ रहे थे। उतने में वहाँ पुलिस आ पहुँची और बिना कुछ कहे सब पर लाठियाँ बरसाने लगी। उसे देख के Chandrashekhar से रहा नहीं गया और वो भीड़ में से आगे आके पूरी गर्जना के साथ बोले, भारत माता की जय। अंग्रेज पुलिस ने Chandrashekhar को पकड़ के जेल में डाल दिया और भी कई साथी लोग पकड़े गए। मजिस्ट्रेट, जिसे आज हम जज या तो फिर न्यायाधीश कहते हैं, उसने किसी को तीन महीने की तो किसी को छः महीने की सज़ा दी। लास्ट में Chandrashekhar को मजिस्ट्रेट के सामने लाया गया। मजिस्ट्रेट और Chandrashekhar के बीच सवालात शुरू हुए। मजिस्ट्रेट ने Chandrashekhar से पूछा, तेरा नाम क्या है? Chandrashekhar ने कहा, Azad. मजिस्ट्रेट ने पूछा, तेरे पिता का नाम क्या है? Chandrashekhar ने कहा, स्वाधीनता। मजिस्ट्रेट ने पूछा, कहाँ रहते हो? Chandrashekhar ने कहा, जेल में रहने चला जाऊंगा।
मजिस्ट्रेट ने पूछा, अभी तुम क्या कर रहे हो? Chandrashekhar ने कहा, अदालत का यानी कोर्ट का बॉयकॉट। ये सुनते ही मजिस्ट्रेट गुस्से में आ गया। मजिस्ट्रेट ने कहा, तुझे सज़ा दी जाएगी। तो फिर Chandrashekhar ने निडरता से कहा, मैं तैयार हूँ। Chandrashekhar की ऐसी निडरता भरी बातें सुन के वहाँ मौजूद जितने भी लोग थे वो सब खुश हुए, लेकिन मजिस्ट्रेट एकदम ही लाल पीला हो गया। वो इतना गुस्से में आ गया कि उसने Chandrashekhar को लेदर की चाबुक, कि जिसका ख़ास तौर पे घोड़े को लगाम देने के लिए यूज़ किया जाता है, उसके बारह फटके मारने की सज़ा दी गई। आप लोगों को लगता होगा कि ये कोई बड़ी सज़ा नहीं, पर आपको बता दें कि उस टाइम पे जो बड़े-बड़े गुंडे लोग और बदमाश लोग हुआ करते थे वो भी ये सज़ा सुन के कांप उठते थे। इसमें अपराधी को सिर्फ एक लंगोट पहना के स्टैंड पर बांध दिया जाता था और नमक के पानी में चाबुक को भिगो के फटके मारे जाते थे और बिच्छू काटने पे जो दर्द होता था वैसा ही दर्द इस फटके से होता था। अब आप ही कल्पना कर सकते हैं कि कितनी भयंकर ये सज़ा होगी। उन दिनों Chandrashekhar की आयु तो कुछ पंद्रह सोलह साल की ही थी। उनको ये सज़ा, ये सुन के हमारे भी रोंगटे खड़े होने लगते हैं। फिर भी Chandrashekhar को ये सज़ा दी गई। एक, दो, तीन, जैसे जैसे फटके पड़ते गए वैसे वैसे दर्द बढ़ने लगा और शरीर में से खून भी बहने लगा। इसके बावजूद भी Chandrashekhar के मुंह में से एक ही आवाज़ सुनाई देती थी, भारत माता की जय, वंदे मातरम। जेल में मौजूद जितने भी कैदी और अधिकारी लोग थे वो भी ये दृश्य देख के कांप उठे। वहाँ के जेलर ने तो अपने पूरे जीवन काल में ऐसा युवा कभी नहीं देखा था। तो आप कल्पना कर सकते हैं कि तन और मन दोनों से कितने मजबूत हो गए Chandrashekhar. जिस दिन Chandrashekhar को जेल से छोड़ा गया उस दिन पूरे बनारस ने उन पर गर्व महसूस किया था। छोटे बड़े सब ने Chandrashekhar के शौर्य की दिल खोल के प्रशंसा की थी। और अब Chandrashekhar Chandrashekhar नहीं बट Chandrashekhar Azad बन चुके थे। जी हाँ साथियों, Chandrashekhar के यही पराक्रम और शौर्य की बदौलत वो Azad कहलाए। साथियों, हम भाग्यशाली है कि हमें परतंत्रता का एहसास भी नहीं है। ईश्वर कृपा और Chandrashekhar जैसे देशभक्त के कारण ही आज हम स्वतंत्र भारत में मुक्ति का श्वास ले सकते हैं। Chandrashekhar के चरित्र में से हम यही प्रेरणा ले सकते हैं कि Chandrashekhar जैसी देशभक्ति और Chandrashekhar जैसे जैसे गुण हमारे अंदर आए और उनके जैसे तन और मन से हम मजबूत बने। बाकी वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। आपको वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक करना, चैनल को भी सब्सक्राइब करना, क्योंकि इसी प्रकार आपके साथ हम जुड़े रहे, आपसे मिलते रहे। बाकी मिलते हैं इसकी नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।